नमस्कार, आप देख रहे हैं D N X T V. मैं हूं आपके साथ निशा। बात करेंगे बड़ी खबर में कौन सी खबर रही सुर्खियों में। छत्तीसगढ़ में कोरोना का एक और मरीज स्वस्थ, अब पांच एक्टिव केस। छत्तीसगढ़ में आज एक और कोरोना मरीज ठीक हो गया है। रायपुर एम्स ने ट्वीट कर ये जानकारी दी। अब पांच मरीज बच गए हैं, जिनका उपचार एम्स में डॉक्टरों की निगरानी में किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ में अब विभाग बजट का सौ प्रतिशत नहीं सत्तर प्रतिशत ही खर्च कर सकेंगे। वित्त विभाग द्वारा जारी आदेश के तहत प्रथम तिमाही में व्यय की सीमा पच्चीस प्रतिशत को संशोधित कर दस प्रतिशत, द्वितीय तिमाही में व्यय सीमा पंद्रह प्रतिशत को संशोधित संशोधित कर दस प्रतिशत, तृतीय तिमाही में व्यय की सीमा पच्चीस प्रतिशत को संशोधित कर बीस प्रतिशत, चतुर्थ तिमाही में व्यय सीमा की पैंतीस प्रतिशत को संशोधित कर तीस प्रतिशत और शत प्रतिशत व्यय की सीमा को संशोधित कर सत्तर प्रतिशत कर दिया गया है। लॉकडाउन में नमक खरीदने उमड़ी भीड़, अफवाह का दुकानदार उठा रहे फायदा। दुकानों पर नमक के लिए भारी भीड़ लग गई है। एक सौ पचास रुपए बोरी वाला नमक दो सौ पचास रुपए में बिक रहा है। अनजाने भय से एक एक व्यक्ति तीन तीन बोरी नमक ले रहा है। तिल्दा में नमक खरीदने के लिए भीड़ के चलते सड़कों पर जाम लग गया है। दुकानदार अफवाह का फायदा उठाकर पचास रुपए किलो में नमक बेच रहे हैं। खाद्य मंत्री अमरजीत भगत ने कहा, नमक पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध, अफवाहों पर ध्यान न दें। प्रदेश के खाद्य मंत्री अमरजीत भगत ने कहा कि राज्य में नमक की कमी नहीं है, सभी जगह पर्याप्त मात्रा में नमक की उपलब्धता है। उन्होंने लोगों से कहा है कि नमक के संबंध में फैलाई जा रही अफवाहों पर ध्यान न दें। देश में कोरोना मरीजों का आंकड़ा सत्तर हजार के पार, अब तक करीब दो हजार तीन सौ ने गंवाई जान। देश में कोरोना वायरस के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। covid नाइनटीन संक्रमितों का कुल आंकड़ा बढ़कर सत्तर हजार के पार पहुंच गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से मंगलवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक देश में कोरोना वायरस से अब तक दो हजार दो सौ तिरानवे लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि संक्रमितों की संख्या सत्तर हजार सात सौ छप्पन हो गई है। वहीं पिछले चौबीस घंटों में कोरोना के तीन हजार छह सौ चार नए मामले सामने आए हैं और सत्यासी लोग इसकी वजह से जान गंवा चुके हैं। उत्तर प्रदेश में सरकार ने रोजगार सेवकों के खाते में जमा किए दो सौ पच्चीस करोड़ रुपए। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के लाभार्थियों को दो सौ पच्चीस दशमलव तीन नौ करोड़ रुपए दिए हैं। आज रात आठ बजे देश को संबोधित करेंगे पीएम मोदी। कोरोना संकट और लॉकडाउन के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज फिर एक बार देश को संबोधित करेंगे। पीएम मोदी सरकार की ओर से कोरोना को रोकने के लिए उठाए जा रहे कदमों के बारे में बताएंगे। इस दौरान लॉकडाउन पर भी अहम ऐलान किया जा सकता है। पूर्व पीएम मनमोहन सिंह की हालत सुधरी, एम्स से किए गए डिस्चार्ज।
पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह को दिल्ली एम्स से छुट्टी मिल गई है। बेचैनी की शिकायत के बाद रविवार रात को उन्हें एडमिट कराया गया था। डॉक्टर ने उनकी हालत पर निगरानी रखी थी। फिलहाल पूर्व पी एम मनमोहन सिंह स्वस्थ है और उन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। शहनाज गिल और जस्सी गिल का breakup song release. Punjabi singer Shehnaaz Kaur Gill और जस्सी गिल का ब्रेकअप सॉन्ग कह गई सॉरी रिलीज हो गया है। पोस्टर और टीजर रिलीज होने के बाद शहनाज और जस्सी के इस गाने का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। इस गाने को फैंस का अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। हैवीवेट बॉक्सर माइक टायसन पंद्रह साल बाद रिंग में लौटेंगे। माइक टायसन ने रिंग में लौटने का फैसला ले लिया है। वे रिंग में वापसी कर पैसा जुटाकर गरीबों के लिए घर बनवाएंगे। आपको बता दें, माइक टायसन पचास में से चौवालीस मैच जीत चुके हैं। उन्हें ऑल टाइम ग्रेट बॉक्सर के नाम से भी जाना जाता है। आज की बड़ी खबरों में बस इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे आने वाली वीडियो की अगली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करिए।